अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से God T-shirt name video edit करना है, आजा बॉस सिखा देंगे। तो सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किए हैं कर लो भाई, स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा या फिर लिंक मिल जाएगा नीचे, जल्दी से आप फॉलो कर लीजिए। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो सबसे पहले इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन कीजिएगा, वहां पर आपको लिंक मिलेगा वेबसाइट, उस लिंक पे आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। उसके बाद आप नीचे चलिएगा, एक नंबर पे देखने को मिल जाएगा God T-shirt name video editing. अगर यह यहाँ पर नहीं मिलता है तो सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं, गॉड टी शर्ट सर्च कीजिएगा, एक नंबर पे पोस्ट आ जाएगा, इसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा प्रॉम्प्ट, इस प्रॉम्प्ट को यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा, कॉपी वाला बटन पे क्लिक करके कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद ऊपर चलिएगा, ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा फोटो क्रिएटर, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। तो सबसे पहले इसको आपको लॉगिन करना पड़ेगा, हम पहले से ही लॉगिन करके रखे हैं। अगर आपको लॉगिन करने नहीं आता है तो इस पर एक वीडियो बना दिए हैं, लिंक दे देंगे नीचे या फिर आई बटन से देख सकते हैं। तो चलिए हम जिस प्रॉम्प्ट को कॉपी किए उसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सुजीत, यहाँ पर आप अपना खुद का नाम लिख सकते हैं। अगर आप लड़की हैं तो बॉय के जगह पर आप यहाँ से गर्ल भी लिख सकते हैं। उसके बाद क्रिएट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपका फोटो बना करके दे देगा। लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो कुछ इस प्रकार से फोटो बना करके दे दिया, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे बिल्कुल परफेक्ट बनाया है। तो इनमें से आपको जो अच्छा लगे उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मान के चलिए इनमें से आपको कोई सा भी अच्छा नहीं लगा तो फिर से आप क्रिएट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, फिर से आपको फोटो बना करके दे देगा। जो फोटो आपको अच्छा लगे उस पर आप क्लिक कीजिएगा, थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करके डाउनलोड बटन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद अगर इसको आप वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो करने के लिए कट कीजिएगा, वीएन ऐप को ओपन कीजिएगा, प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करके फोटो पे क्लिक कीजिएगा, जो फोटो अभी आप डाउनलोड किए ऐड कीजिएगा, नेक्स्ट वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद ओरिजिनल पे क्लिक करके नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, फोटो पे क्लिक करके इसको कुछ इस प्रकार से स्क्रीन में फिट कर दीजिएगा।
इतना हो जाने के बाद अब इसके पीछे बैकग्राउंड में हम ब्लर इफेक्ट लगाना चाहते हैं, तो नीचे से आगे की तरफ चलिएगा, बीजी पे क्लिक कीजिएगा, इमेज पे क्लिक कर दीजिएगा तो पीछे ब्लर करके लगा देगा। उसके बाद आप यहाँ से डन पे क्लिक कीजिएगा, बॉर्डर पे क्लिक करके जिस कलर का आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं उस कलर को सिलेक्ट कीजिएगा। इसका जो इंटेंसिटी है आप यहाँ से कम बेस कर सकते हैं। उसके बाद डन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब इसका जो ड्यूरेशन है आप बढ़ा करके लगभग 12 से 13 सेकेंड कर लीजिएगा। तो चलिए कुछ इस प्रकार से कर लेते हैं। उसके बाद एरो पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी देख लीजिएगा, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके इसको आप गैलरी में सेव कर लीजिएगा। वीडियो सेव हो जाने के बाद अब इसमें मुझे ऑटो वेलोसिटी इफेक्ट अप्लाई करना है। करने के लिए सबसे पहले आप वीपीएन को ओपन करके कनेक्टेड कीजिएगा। कनेक्टेड हो जाने के बाद इसको आप कट कीजिएगा, गूगल को ओपन कीजिएगा, सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आपको सर्च करना है I C A L by technical Sujit, कुछ इस प्रकार से लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे वो वेबसाइट आ जाएगा, इसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यूज दिस टेम्पलेट, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट इन कैपकट, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट पे क्लिक कीजिएगा, जिस वीडियो को अभी आप सेव किए उसको आप ऐड कीजिएगा, प्रीव्यू वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा प्रोसेसिंग, तो हम प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने देते हैं। प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने के बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा, save and share to TikTok, इस पर आप क्लिक करके वीडियो को गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।